Hello everyone, this is Bharti and welcome to my channel Dream Maths. And आज की क्लास हम स्टार्ट करने वाले हैं new chapter that is correlation, सबसे इजी चैप्टर। आज ये चैप्टर स्टार्ट हो रहा है तो आप ध्यान से स्टार्टिंग से इस चैप्टर को पकड़ के रखिए, कोई भी क्लासेस की मिस नहीं करनी, ये चैप्टर आपका अच्छे से रेडी हो जाएगा। आज की क्लास से ही आपके 8 मार्क्स आप सिक्योर कर लोगे आज की क्लास का ही ध्यान से पढ़ के, क्योंकि फर्स्ट टॉपिक है इस चैप्टर का और इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी एग्जाम में आता है। देखिए फिर आज की क्लास में क्या-क्या करना है। देखो आज हम पढ़ेंगे correlation होता क्या है, उसका मीनिंग, मीनिंग के साथ आपको डेफिनेशंस भी मिलेंगी जो आप एज it is exam में लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद हम देखेंगे types of correlation, correlation में किस किस टाइप के correlation है, कैसे हम कर सकते हैं, उनकी डेफिनेशन क्या है, ये सब सीखेंगे। आज हम बेसिकली थ्योरी से रिलेटेड काम करेंगे। आप बहुत इजीली अगर क्लास में अच्छे से समझ लिया ना तो आप क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हो एग्जाम में, ठीक है। फिर उसके बाद मल्टीपल correlation, correlation के कॉज क्या है, इफेक्ट क्या है, degree of correlation and that's it. और अगर आपने पूरी क्लास अच्छे से देखी, समझी, तो ये 8 मार्क्स का क्वेश्चन आप एग्जाम में बिल्कुल बिना पढ़े, बुक उठाने की भी जरूरत नहीं है, यहीं से अच्छे से समझ लिया, जस्ट आपने रिवाइज कर लिए पॉइंट्स, तो आप एग्जाम में ये क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाओगे। क्वेश्चन भी ये है, एक बार मैं पूरा आपको बता दूं है क्या सब चीजें, ये क्वेश्चन के आंसर्स आप मुझे एंड में खुद बता रहे होगे मैम इसमें तो ये आना है, ठीक है। स्टार्ट करें आज की क्लास। पक्का correlation इजी है, स्टार्टिंग से ही समझ के चलना। जो लैंग्वेज मैं बता रही हूँ अगर वो भी समझ ली अच्छे से, आप एग्जाम में खुद लिख पाओगे, आपको कहीं से भी कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है। Now start करते हैं फटाफट से। देखो correlation होता क्या है। correlation का मतलब ध्यान से समझते जाना, चीजें एकदम क्लियर होती जाएंगी। correlation का मतलब कनेक्शन होना, कनेक्शन का मतलब दो चीजों में कनेक्शन, एक में अगर कुछ इफेक्ट पड़ता है तो दूसरे में भी पड़ता है। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल से समझते हैं। सपोज सनलाइट है, ठीक है। अब देखो सुबह टेम्परेचर कम होता है, लेकिन जैसे जैसे सनलाइट आती है, मींस जैसे जैसे दिन बढ़ता है, धूप बढ़ती है, टेम्परेचर बढ़ता जाता है। मींस सनलाइट से, सूरज से हमारे जो टेम्परेचर है उसमें इफेक्ट पड़ता है। सनलाइट बढ़ती है, टेम्परेचर बढ़ता है। तो सनलाइट बढ़ने से जो हमारा टेम्परेचर बढ़ रहा है, it means there is a correlation between sunlight and temperature, क्योंकि सनलाइट बढ़ने से टेम्परेचर बढ़ रहा है। एक में कुछ इफेक्ट या चेंज आता है तो दूसरे पे इफेक्ट पड़ता है। This is the correlation. Clear हुई चीज? ज्यादा कंफ्यूजन क्रिएट करनी नहीं। Correlation is the connection between two things, या फिर हम सिंपल सी बात करें the mutual relation between किनके बीच में, टू और मोर वेरिएबल्स। जैसे अभी मैंने दो चीजों में आपको रिलेशन बताया, सनलाइट एंड टेम्परेचर में, ऐसे दो या तीन से ज्यादा चीजों में भी आपस में रिलेशन हो सकता है। तो अगर आपके पास दो या तीन चीजों में आपस में रिलेशन है, एक में कुछ चेंज आता है तो दूसरे में इफेक्ट पड़ता है, that is the relation. Mutual का मतलब क्या है कि वो एक दूसरे में इफेक्ट करते हैं, एक दूसरे पे इफेक्ट डालते हैं, that is the mutual relation. ये नहीं आपको कि सनलाइट तो है नहीं लेकिन टेम्परेचर फिर भी बढ़ता जा रहा है, नहीं ना। अगर आप कह रहे हो टेम्परेचर बढ़ रहा है, इट मीन्स ऑब्वियस है कि बाहर गर्मी है, बाहर धूप बढ़ रही है, वो एक दूसरे पे इफेक्ट करती हैं चीजें, सिर्फ एक ही नहीं दूसरे पे डाल रही, सेकंड वाली भी फर्स्ट से हम निकाल सकते हैं। That is the mutual relationship. Mutual का मतलब जब एक दूसरे को चीजें इफेक्ट करती हैं, तो म्यूचुअल रिलेशन, कनेक्शन होना दो चीजों के बीच में, that is the correlation. Clear हुई ये चीज? बहुत ईजी है। Correlation is the connection between two things. जैसे जैसे सनलाइट बढ़ेगी वैसे वैसे हमारा टेम्परेचर भी बढ़ता जाएगा, हमारा नहीं वेदर में टेम्परेचर बढ़ता जाएगा। क्लियर है ये चीज? चले आगे, तो sunlight and temperature is one of the example for the correlation. और भी कोई एग्जाम्पल हो सकता है correlation का? सोचो, ध्यान से सोचो आराम से, कोई और आपके माइंड में एग्जाम्पल आ रहा हो correlation का, अगर आपके माइंड में कोई एग्जाम्पल है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। मैं एक और एग्जाम्पल देती हूँ आपको, आपको बहुत ईजी है। सपोज किसी चीज का प्राइस बढ़ रहा है, अगर किसी चीज का प्राइस बढ़ रहा है तो उसकी डिमांड क्या होगी? ऑब्वियस क्या होगी? कम होगी, है ना। बाकी सब चीजें फैक्टर्स को हम कांस्टेंट मान के चल रहे हैं और किसी को कोई वेरिएबल नहीं है, वेरिएशन नहीं है, बाकी चीजें सब हमारी कांस्टेंट है। हम सिर्फ प्राइस एंड डिमांड की बात अगर करें तो अगर किसी चीज का प्राइस बढ़ रहा है तो उसकी डिमांड क्या होगी? कम हो जाएगी। So this is also a correlation कि एक पे अगर कोई चेंज आता है तो दूसरे पे इफेक्ट पड़ता है, that is the correlation. Clear होगी चीज? बहुत इजी है correlation, आप बहुत इजीली कर पाओगे। इससे एक क्वेश्चन पक्का आता है, what is correlation, types of correlation, क्या इनमें रिलेशन है, कैसे हम निकाल सकते हैं correlation, ये सब समझेंगे, ठीक है। हम correlation क्यों पढ़ रहे हैं? correlation पढ़ने का हमारा मतलब है हम यहाँ पे ये मेजर करेंगे कि किन दो चीजों में कितना रिलेशन है। मैथमेटिकली स्टैट में हम यही सीखेंगे, दो चीजों में कितना रिलेशन है, वो correlation हम स्टैट के फॉर्मूला से सीखेंगे, डायग्राम्स के थ्रू सीखेंगे, वो आपको आगे पता चलेगा, ठीक है। थ्योरी पे हम समझेंगे मीनिंग क्या है। तो मीनिंग क्या है, बहुत easy. Correlation analysis deals with the association between two और मोर वेरिएबल। correlation का मतलब क्या है, एनालिसिस करेंगे ना हम, correlation का निकालने का मतलब क्या है, हम ये देखने वाले हैं एसोसिएशन की दो या दो से ज्यादा चीजें आपस में कितनी रिलेटेड है, एक में कोई चेंज आता है तो दूसरे में उससे कितना इफेक्ट पड़ता है, दैट इज द correlation. अब मेरी बात ध्यान से सुनो, जब भी आप कोई क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हो वहां पे आपको अगर किसी पर्सन ने दी हुई है कोई डेफिनेशन, आप प्रॉपर वहां ऐसे इन्वर्टेड कॉमर्स में लिखते हो, प्रॉपरली उसको अच्छे से बाय द नेम लिखते हो, वहां पे आपके क्वेश्चन में आपको प्रॉपर फुल मार्क्स मिलते हैं फॉर द मीनिंग। तो आपको अपने क्वेश्चन में अपनी लैंग्वेज में लिख रहे हो कोई बुराई नहीं है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन डेफिनेशन जो दो मैं यहाँ पे बता रही हूँ आपने एग्जाम में उसे एज इट इज लिखना है, ठीक है। सो correlation की ये लैंग्वेज, ये proper same as it is आपको लिखनी है बाय दिस नेम, किस पर्सन ने ऐसे इसको डिफाइन किया है, ठीक है। सो एसोसिएशन है दो वेरिएबल या दो से ज्यादा वेरिएबल में, किसने कहा था, ये सिम्पसन ने बोला था, ठीक है। Next definition is correlation analysis attempts to determine the Degree of relationship between the variables. उन्होंने एसोसिएशन वर्ड यूज किया था सिम्पसन ने, याल एंड चौ ने क्या वर्ड यूज किया, उन्होंने कहा डिग्री ऑफ रिलेशनशिप। तो दोनों ने अलग-अलग वर्डिंग यूज की, मीनिंग एक ही था। आपने अपने एग्जाम में जब डेफिनेशन लिखनी है, मैं आपको एंड में भी बताऊंगी एक बार पूरा अटेम्प्ट करना, लेकिन जब आपने डेफिनेशन लिखनी है, मीनिंग लिखना है, ये दो डेफिनेशन तो डाल देना। मैं बिल्कुल जो शॉर्ट थी ना वही लाई हूँ आपकी। देखो आपको दो डेफिनेशन लिखनी है तो बड़ी बड़ी याद क्यों करनी, बाय द नेम आप कोई भी दो याद कर लो, मीनिंग आपको क्लियर है ही है। Correlation is the connection between the two things. Clear होगी चीज। एसोसिएशन वर्ड यूज किया था सिम्पसन ने, एंड इन्होंने क्या वर्ड यूज किया था, that is degree of relationship between the two variables. इन्होंने ऐसे correlation को डिफाइन किया था। यहां तक कोई दिक्कत? चलें आगे। correlation वर्ड से कोई प्रॉब्लम? correlation वर्ड का मीनिंग क्लियर है क्या है? मैं बार बार बोलती रहूंगी कि आपको एंड तक याद हो जाए, कनेक्शन बिटवीन द टू और मोर वेरिएबल्स। वेरिएबल का मतलब क्या होता है? जो चीजें चेंज होती जा रही हैं। सनलाइट एक जैसे नहीं रहने वाली, टेम्परेचर भी एक जैसा नहीं रहने वाला, ये दोनों चेंज होते रहते हैं, तो इनके बीच का रिलेशन ढूंढ रहे हैं। So correlation between the two variables, जो ऐसे चीजों के बीच में हम रिलेशन ढूंढ रहे हैं जो खुद भी चेंज होती रहती है। ठीक है, यहां तक क्लियर, कोई दिक्कत नहीं, पक्का? नेक्स्ट देखो types of correlation. I hope कि यहां तक आपको क्लियर है। फिर भी कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में बताना, एंड कमेंट सेक्शन में मुझे जो आपके माइंड में correlation के एग्जाम्पल बहुत सारे हो सकते हैं, जो भी आपके माइंड में आ रहा है मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको क्या लगता है कि correlation के और कौन से एग्जाम्पल्स हो सकते हैं। ठीक है, नाउ types of correlation में आपके पास आता है first type, second type, third type. Correlation के टाइप्स को थ्री कैटेगरीज में डिवाइड किया हुआ है, जो मैं अभी तीनों नहीं पढ़ने वाली, हम एक एक करके आराम से समझेंगे। ठीक है, now first type is positive and negative correlation. मैं ऐसे आपको लर्न करवा दूंगी ना, मतलब आप किसी को बता रहे होगे मैं बताता हूँ, वीडियो क्या देखोगे जाके तो मैं बताता हूँ मैम ने क्या बताया, इतने अच्छे से समझाऊंगी। देखो positive and negative correlation. Positive correlation क्या होता है? अब देखो कोई बात, अगर कोई इंसान हमारी बात सुनता है ना, हमें लगता है बहुत अच्छा है, इसने मेरा कहना मान लिया, जैसे मैं बोलता हूँ ये वैसे ही कर रहा है, तो हम कहते हैं पॉजिटिव बंदा है। लेकिन अगर कोई हमारी बात को मना कर दे, नहीं नहीं ऐसे नहीं करना, या फिर हमारा कहा हुआ ना माने, तो हम कहते हैं नहीं नहीं ये तो बंदा ही नहीं अच्छा, ये तो हमारी बात सुनता ही नहीं है, दैट इज द नेगेटिव, कहते हैं हम नेगेटिव बंदा है। सिमिलरली ऐसे ही है correlation के अंदर। अगर कोई दो चीजें, मतलब सपोज मैंने कहा ए एंड बी, ठीक है, अगर ए इंक्रीज हो रहा है उससे बी भी इंक्रीज हो, इसका मतलब ए और बी में पॉजिटिव correlation है। अब ए और बी क्या है, प्राइस डिमांड कुछ भी हो सकता है। मैंने एक एग्जांपल दिया, तो correlation का मतलब क्या है, ऐसी दो चीजें अगर एक के बढ़ने से दूसरे में भी राइज हो रहा है, दैट इज Positive correlation. लेकिन अगर एक के बढ़ने से दूसरे में कम हो जाता है, दैट इज negative correlation.
एक बार और समझाऊं अच्छे से। फॉर एग्जाम्पल, अगर सनलाइट बढ़ती है तो टेम्परेचर बढ़ता है, एक चीज के बढ़ने से दूसरी चीज बढ़ रही है, it means this is the positive correlation. Sunlight and temperature में Positive correlation है। ये चीज समझ आई। आगे चलें, नेक्स्ट देखो negative correlation क्या है, एक चीज के बढ़ने से दूसरी चीज ना बढ़े, वो कम हो जाए। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी चीज का प्राइस बढ़ रहा है तो उसकी डिमांड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। बाकी सारे फैक्टर्स जो हम कहें उनको हम कांस्टेंट मान के चल रहे हैं, अभी सिर्फ मेरा फोकस प्राइस एंड डिमांड पे है। तो अगर किसी चीज का प्राइस बढ़ रहा है तो उसकी डिमांड कम हो जाती है। तो एक चीज तो बढ़ रही है और दूसरी चीज क्या हो रही है, कम हो रही है। इसका मतलब यहाँ पे क्या है, इसका मतलब ये है कि ये negative correlation है। भाई एक तो बढ़ रहा है और दूसरा कम हो रहा है, so this is the negative correlation. Clear हो गया पक्का? ये एग्जांपल्स आप दे सकते हो और जो भी मैं पढ़ा रही हूँ इसकी पीडीएफ फ्रॉम द बुक आपको मिल जाएगी Telegram चैनल पे। एंड यहाँ से आप स्क्रीनशॉट्स मत लेना, स्क्रीनशॉट लोगे वो फोन में ही रह जाएँगे। साथ साथ मेन मेन पॉइंट्स लिखे हुए हैं बिल्कुल, मतलब आपको रिवाइज, देखो आप थ्योरी पूरी नहीं पढ़ सकते ना बार बार, आप ऐसे पॉइंट्स ऐसे नोट कर सकते हो जिसे पढ़ के आपको सारा याद आ जाएगा, हाँ इसमें मैंने ये बताया था आपको, ठीक है। So positive negative correlation clear. यहाँ पे पूरी डेफिनेशन रखी हुई है। टू वेरिएबल एक्स और वाई को अगर सेम डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, मतलब अगर एक बढ़ता है तो दूसरा भी ऐसे बढ़ रहा हो, या फिर वाइस वर्सा, मतलब एक के कम होने से अगर दूसरा भी कम हो रहा है, so this is the positive correlation. Connection है ना दोनों में, या एक बढ़ेगा तो दूसरा भी अगर बढ़ रहा है उसके साथ कनेक्शन में, that is positive correlation. Negative correlation में सेम डायरेक्शन में नहीं होता, अपोजिट डायरेक्शन के अंदर होता है, मींस एक बढ़ रहा है तो दूसरा कम होगा, that is the negative correlation. Clear है ये चीज अच्छे से, पक्की बात। चले आगे, यहीं पे तैयार हो जाएगा चैप्टर। ये टॉपिक मतलब देखो चैप्टर का ये फर्स्ट टॉपिक है, लेकिन फर्स्ट टॉपिक से ही क्वेश्चन आता है, तो अगर ये क्लास में समझा तो क्वेश्चन भी तैयार है। चले आगे, now next is linear and curvilinear correlation. First कौन सा था? Positive and negative correlation. Three types of correlation हम करेंगे, जिसमें हम first type positive and negative कर चुके हैं। Second is linear and curvilinear correlation. ये बहुत इजी है, देखो मैं आपको समझाती हूँ। linear correlation क्या होता है। अच्छा ऐसे कभी हुआ है, मतलब देखो फॉर एग्जाम्पल आपके फ्रेंड के सपोज सेवेंटी परसेंट आए, ठीक है, और आपको पता है जितने आपके फ्रेंड के मार्क्स आते हैं ना उससे आपके ट्वेंटी परसेंट कम आते हैं, मतलब आपके फिफ्टी परसेंट आएँगे। ये चीज क्लियर हो रही है? बिल्कुल सिंपल से एग्जांपल लेते हैं। सपोज आपके फ्रेंड के सेवेंटी परसेंट आए हैं, आपके फिफ्टी आए, मींस आपको पता है कि जितने मेरे फ्रेंड के मार्क्स आते हैं हर बार मेरे उससे ट्वेंटी परसेंट कम ही आने हैं। फॉर एग्जाम्पल आपके फ्रेंड के नाइन्टी परसेंट आए हैं तो आप अपना रिजल्ट ही नहीं चेक करते, आपको पता है मेरे भी सेवेंटी ही आए होंगे क्योंकि मेरे फ्रेंड से हमेशा मेरे से ट्वेंटी परसेंट कम आते हैं। मीन्स एक रिलेशन डिफाइंड है कि जितने मेरे फ्रेंड के मार्क्स आएँगे उससे सिर्फ ट्वेंटी परसेंट मेरे मार्क्स कम आएँगे। अगर मैंने उसका रिजल्ट देख लिया तो अपना रिजल्ट देखने की जरूरत ही नहीं है, मुझे पता है कि उससे इतने ही मेरे कम होंगे।
This is linear correlation, मतलब आपको हर बार पता है कि अगर इस चीज में ये चेंज आया है तो दूसरी चीज में इतना ही चेंज आएगा, मुझे वो चीज चेक करने की भी जरूरत नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे आपके फ्रेंड के अगर 90 आए हैं तो आपको अपना रिजल्ट चेक करने की भी जरूरत नहीं है, आपको पता है मेरे भी 70 आए होंगे और 70 ही आए हैं। समझ आ गई चीज? जब एक चीज में इफेक्ट आने पे बिल्कुल डेफिनेट पैटर्न पे दूसरी चीज में रिजल्ट आता है, हर बार चेंज नहीं होता, हर बार 20% ही कम आ रहे हैं, this is the linear correlation, इसको linear correlation बोलते हैं। ये चीज क्लियर है। Now next is curvilinear correlation. Curvilinear correlation का मतलब है कि यहाँ पे वो अपना डेफिनेट पैटर्न नहीं रखेगा। फॉर एग्जाम्पल, आपके फ्रेंड के 90% आए हैं तो आपको नहीं पता आपके कितने आए होंगे, हो सकता है आपके 60% हो, हो सकता है आपके 50% हो, हो सकता है आपके 95% हो। मतलब आपका कोई उससे डेफिनेट पैटर्न नहीं रहता कि उससे मेरे 5 ही ज्यादा आने हैं या 10 ही ज्यादा आने हैं, मतलब आपको नहीं पता, आपके उससे ज्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल, एक बार उसके 90% आए, आपके आगे 70%, अगली बार उसके 85% आए, आपके आगे 90%। कोई डेफिनेट पैटर्न नहीं फॉलो होता, कोई भी कभी भी ज्यादा हो सकता है, कोई भी कभी भी कम हो सकता है। This is the curvilinear correlation. Linear में एक जैसा पैटर्न फॉलो होता है, अगर तेरे इतने मेरे 20 कम ही आएँगे। curvilinear में अनएक्सपेक्टेड कुछ भी हो सकता है, वो कैसे भी एक दूसरे को इफेक्ट कर सकते हैं। हो सकता है एक से दूसरा प्लस में जा रहा है, मतलब वो बढ़ रहा है, हो सकता है वो उससे कम हो रहा है, कोई भी पर्टिकुलर पैटर्न फॉलो नहीं होता, उसे कहते हैं curvilinear correlation. क्लियर है चीज? इसकी डेफिनेशंस लिखी हुई हैं। अगर ratio of change of two variables X and Y remains constant, मतलब रेशियो ऑफ चेंज, जैसे मैंने आपको बताया कि आपके फ्रेंड से हमेशा आपके 20% कम ही आ रहे हैं, मतलब जो चेंज है ना उससे आपका 20% का ही रह रहा है, वो सेम रह रहा है, that is the linear correlation. लेकिन अगर ये कांस्टेंट नहीं रहता, so this is the curvilinear correlation. Clear है चीज? बिल्कुल एग्जाम्पल वाइज एग्जाम्पल समझा रही हूँ, अच्छे से क्लियर होगा और आपको समझ भी आएँगे। आप इसमें प्राइस एंड सप्लाई से रिलेटेड एग्जाम्पल्स भी ले सकते हैं। कैसे? जैसे आप सपोज कर सकते हो कि जब भी प्राइस इतने से कम होता है सप्लाई बढ़ जाता है, तो आप उसमें linear correlation में भी उसको डाल सकते हो। अगर आपको डेफिनेशन क्लियर है आप अपने अकॉर्डिंग एग्जाम्पल्स बना सकते हो। मैं आपकी रियल लाइफ से जो आपके आसपास चीजें हैं उनसे रिलेटेड एग्जाम्पल से बताने की कोशिश कर रही हूँ, ताकि आपको चीजें बस लर्न ना करनी पड़े, आपके माइंड में अच्छे से क्लियर हो जाए। ठीक है। नाउ नेक्स्ट देखो, next is this simple, partial and multiple correlation. अभी तक हमने पहले पढ़ा that is, सबसे पहले क्या पढ़ा था हमने? Positive and negative correlation. फिर सेकंड हमने क्या पढ़ा? Linear and curvilinear correlation, ये पढ़ा था हमने। Third one is simple, partial and multiple correlation, ये भी बहुत ईजी है, हमने तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया था। This one is third. सबसे पहले आपके पास आता है simple correlation, बहुत इजी है। simple correlation क्या होता है? जब आपके पास रिलेशन दो वेरिएबल्स के अंदर हो, that is a simple relation, that is a simple correlation. समझ आ गई चीज?
नाउ पार्शियल की बात करते हैं। आपके पास वेरिएबल तो तीन होते हैं इसमें, लेकिन हम रिलेशन सिर्फ दो वेरिएबल्स के बारे में ही पढ़ते हैं, that is the partial correlation. अभी क्लियर करती हूँ। सिंपल तो आपको समझ आ गया, जब दो ही चीजों के बारे में बात हो रही है, for example sunlight and the temperature, यहाँ पे दो ही वेरिएबल हैं, sunlight temperature, so this is the simple correlation. हम simple correlation की बात कर रहे हैं, ठीक है, जब यहाँ पे दो ही चीजें हैं, सनलाइट एंड टेम्परेचर। लेकिन पार्शियल में क्या होता है, चीजें हमारे पास तीन होती है। सपोज मेरे पास थ्री वेरिएबल्स हैं, दैट इज टेम्परेचर, ठीक है, रेनफॉल एंड मैंने सपोज वीट के फार्म लगा रखे हैं, ठीक है। नाउ आप ध्यान से मेरी बात सुनो, टेम्परेचर तो मैंने जो है वही रहेगा, उससे एट अ टाइम कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, लेकिन जितनी अच्छी रेनफॉल होगी उतना अच्छा क्या होगा, दैट विल बी वीट की यील्ड उतनी अच्छी होगी, है ना। इस टाइम टेम्परेचर तो फिक्स है, जो टेम्परेचर है ठीक है, उसमें इतना चेंज नहीं आएगा, उससे मेरी वीट की यील्ड पे इतना फर्क नहीं आएगा। लेकिन जितने रेनफॉल, इस बार रेनफॉल अच्छी हुई तो यहाँ पे बहुत अच्छी हमारे पास वीट की यील्ड हुई, तो यहाँ पे मैं टेम्परेचर को फिक्स लेके चलूंगी, लेकिन रेनफॉल से वीट की यील्ड पे फर्क पड़ा, दैट इज द रिलेशन है इनके बीच में, this is called partial correlation. कि आपके पास फैक्टर्स तो तीन है, दैट इज टेम्परेचर, रेनफॉल और वीट की यील्ड, लेकिन आप टेम्परेचर को एज अ कांस्टेंट ट्रीट कर रहे हो, इतना फर्क नहीं पड़ेगा टेम्परेचर पे, क्योंकि वो जो वेदर चल रहा है वही रहेगा वेदर। लेकिन रेनफॉल अगर अच्छी हो तो आपके पास यील्ड भी ज्यादा होती है। इसको एक को फिक्स काउंट कर लिया, कांस्टेंट काउंट कर लिया और दो का ही रिलेशन हमने correlation देखा, this is called partial correlation. Clear होगी चीज, बहुत सिंपल है। Last is multiple correlation. Multiple correlation क्या होता है, जब आपके पास correlation के अंदर दो से ज्यादा फैक्टर हो, मतलब तीन या चार फैक्टर्स इंक्लूड हो, उसे बोला जाता है मल्टीपल correlation. अगर सिर्फ दो फैक्टर्स इंक्लूड है, मतलब सिर्फ दो चीजों के बीच में रिलेशन देखा जा रहा है, that is simple correlation. Partial में देखते तो दो ही चीजों के बीच में, थर्ड चीज वहां पर होती है जिसको हम एज अ कांस्टेंट ट्रीट करते हैं, that is the partial correlation. And next is multiple correlation. Multiple correlation क्या होता है, जब आपके पास दो से ज्यादा चीजों के बीच में correlation देखा जाता है, that is the multiple correlation. आप देखो मल्टीपल में भी आप वही एग्जांपल देख सकते हो, जैसे वेदर के अकॉर्डिंग ही आप किसी चीज की यील्ड प्लान करते हो कि राइस कब लगाना है, वीट कब लगाना है, तो अगर हम मल्टीपल correlation देखें तो यहाँ पे हम टेम्परेचर के अकॉर्डिंग यील्ड करेंगे, क्या हमें चाहिए, फिर उसमें रेनफॉल को भी मैटर करेगा कि रेनफॉल कितनी हो रही है उसके अकॉर्डिंग यील्ड होगी, और हम क्या ले रहे हैं, वीट ले रहे हैं, राइस, उस पर भी डिपेंड करता है। ये तीनों चीजें हमारे पास किस में आएंगी, that is the multiple correlation. यहाँ पे मैं टेम्परेचर को फिक्स नहीं रख रही, मैं कह रही हूँ टेम्परेचर के अकॉर्डिंग भी काम करना है, रेनफॉल के अकॉर्डिंग भी काम करना है, और किस चीज के आप फार्म कर रहे हो तो किस चीज के आपके फार्म्स है उस पर भी डिपेंड करता है, that is the multiple correlation. मैं यहाँ पे टेम्परेचर को कांस्टेंट कंसीडर नहीं कर रही, उसकी भी क्या क्या उसमें चेंजेस आ रहे हैं वो भी नोट कर रही हूँ, that is the multiple correlation. लेकिन पार्शियल में मैंने टेम्परेचर को कंसीडर ही नहीं किया था, मैंने कहा था इसको कांस्टेंट की तरह ट्रीट कर लो, आप सिर्फ रेनफॉल और अपनी यील्ड को देखो, that is the partial correlation. Clear होगी ये चीज? अगर आप कांस्टेंट रखते हो एक चीज को वो पार्शियल बन जाता है, लेकिन अगर आप तीनों चीजों को रिलेशन देखते हो या चार चीजों का एक एट अ टाइम एक साथ रिलेशन देख रहे हो, that is the multiple correlation. Multiple का मतलब यही होता है कि काफी चीजें, तो मल्टीपल में मतलब दो से ज्यादा फैक्टर्स आपको मिलने वाले हैं जो एक दूसरे को इफेक्ट करेंगे, ठीक है। ये लिखा है simple relation, that is relationship between two variables only. Partial correlation, इसमें क्या होता है, तो तीन या तीन से ज्यादा हो सकते हैं, लेकिन एट अ टाइम आपने रिलेशन दो ही चीजों के बीच में देखना है। देखो ये लिखा है when three और more variables are taken but relationship between any two of the variable is studied. तीन हो सकते हैं, चार हो सकते हैं, लेकिन आपने रिलेशन सिर्फ दो के बीच में ही देखना है, that is the partial correlation. Factors variables आपके पास कितने भी हो, लेकिन आप सिर्फ दो ही चीजों के बीच में रिलेशन देख रहे हो, that is the partial correlation. चाहे आपके पास चार है चाहे पांच है, लेकिन हमारा फोकस सिर्फ दो पे है, that is the partial correlation. लेकिन मल्टीपल में कहता है चाहे कितने भी हो सब पे इक्वल फोकस रहेगा, that is the multiple correlation. Partial में भी तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, पांच भी हो सकते हैं, लेकिन पार्शियल में फोकस correlation किसका देखा जाएगा, सिर्फ दो चीजों के बीच में। लेकिन मल्टीपल में जितने भी हैं सारे वेरिएबल्स के बीच में रिलेशन देखा जाएगा, that is the multiple correlation. Clear हो गए तीनों factors. First one was positive and negative, second one was, जल्दी से बता दो सेकंड वाला कौन सा था, that is linear and curvilinear correlation. And third one is कौन सा कौन सा, that is simple, partial and multiple correlation. I hope आपको correlation का मीनिंग, उनकी डेफिनेशंस एंड उनके टाइप्स अच्छे से क्लियर है। चलें आगे। नाउ नेक्स्ट इज जो हमने पढ़ना है that is correlation and causation. मतलब correlation है क्यों, किसका किस पे इफेक्ट पड़ता है, क्या कॉज है इसका, किस कारण से correlation है, वर्ड कहाँ से आया, कौन सी चीज किस पे कैसे इफेक्ट करती है, ठीक है। सबसे पहली चीज is mutual dependence. Mutual dependence का मतलब आपके पास दो मान लो चीजें, that is A and B variable, ठीक है। हो सकता है एक पे अगर मैं कोई चेंज लाऊं तो बी पे इफेक्ट पड़े, पर ऐसा भी तो हो सकता है कि मैं बी पे चेंज लाऊं तो ए पे भी इफेक्ट पड़े। मतलब ऐसा नहीं है कि ए में कोई चेंज आए सिर्फ बी पे इफेक्ट पड़ रहा है, नहीं नहीं नहीं, ऐसा भी हो सकता है कि अगर मैं बी में कोई चेंज लाऊं उस चेंज से ए पे भी इफेक्ट पड़े। करूं क्लियर इस चीज को एग्जांपल से, बहुत इजी एग्जांपल है। सपोज किसी चीज का प्राइस जो है ना वो बढ़ रहा है तो उसकी डिमांड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, है ना। मतलब प्राइस के बढ़ने से डिमांड कम हो रही है, तो यहाँ पे कौन शुरू हुआ, प्राइस, लेकिन इफेक्ट किस पे पड़ रहा है, डिमांड पे पड़ रहा है। समझ आई चीज? कॉज कौन है, प्राइस। प्राइस की वजह से डिमांड पे इफेक्ट पड़ रहा है। दिस इज द कि प्राइस पे डिमांड पे इफेक्ट पड़ा। नाउ सेकंड चीज, अगर किसी चीज की डिमांड कम हो जाए तो उसका प्राइस भी कम हो जाता है। फैक्ट है ना ये चीज, अगर किसी चीज की किसी को कोई डिमांड ही नहीं है, बाकी सारे फैक्टर्स में, जैसे आपको लॉ ऑफ डिमांड आपने पढ़ा होगा, मैं बाकी सारे फैक्टर्स को कांस्टेंट मान के चल रही हूँ, मैं सिर्फ प्राइस एंड डिमांड की बात कर रही हूँ। तो नॉर्मल सी चीज है कि अगर डिमांड किसी चीज की कम है तो उसका प्राइस भी कम हो जाएगा, है ना। मतलब डिमांड से प्राइस पे भी इफेक्ट पड़ रहा है। तो यहाँ पे डिमांड कॉज क्या है, डिमांड, इफेक्ट किस पे पड़ रहा है, प्राइस। पहले प्राइस की वजह से डिमांड में चेंज आ रहा था और अब डिमांड की वजह से प्राइस में चेंज आ रहा है। मतलब ऐसा नहीं है कि एक से दूसरे पे इफेक्ट आता है हमेशा, हो सकता है दोनों साइड से एक दूसरे को इफेक्ट पड़ता हो। दिस इज म्यूचुअल डिपेंडेंस। हम causation पढ़ रहे हैं, मतलब ये correlation कैसे होता है कि क्या हमेशा एक को ही दूसरे से इफेक्ट पड़ता है या सेकंड वाले से भी इफेक्ट हो सकता है। correlation कैसे होता है, किन किन चीजों में है, ये हम डिस्कस करने वाले हैं। तो पहली चीज हमने पढ़ी म्यूचुअल डिपेंडेंस से भी correlation होता है, मतलब जब फर्स्ट सेकंड को इफेक्ट दे रहा है एंड सेकंड वाला भी फर्स्ट को इफेक्ट दे सकता है, that is the mutual dependence. ये भी एक कॉज है किसका, correlation का, जब दोनों एक दूसरे को इफेक्ट कर रहे हैं। समझ आई ये चीज? इससे रिलेटेड क्वेश्चन आता है, इसको ध्यान से समझो, causation से रिलेटेड क्वेश्चन आता है। नेक्स्ट है ड्यू टू प्योर चांस। इसमें क्या है, सपोज मैं आपको यहाँ पे मतलब डाटा प्रोवाइड कर रही हूँ, सपोज यहाँ पे मैंने कहा this is weight and this is the income, ठीक है, कि सपोज वेट 40 है, income will be 50,000 suppose, ठीक है। अब मैंने कहा वेट 30 है, income will be that will be 40,000। आगे वेट 20 बोला मैंने, इनकम विल बी 30,000। अगर आप देख रहे हो ध्यान से, जैसे जैसे वेट कम है वैसे वैसे इनकम भी कम है, है ना। पर इसका कोई रिलेशन है एक्चुअल लाइफ में कि वेट पे हमारी इनकम डिपेंड कर रही है? नहीं ना। लेकिन इस टेबल को देख के हमें रिलेशन पता लग रहा है कि हाँ, जैसे वेट कम है, मतलब वेट जैसे जैसे कम हो रहा है इनकम भी कम हो रही है। तो ड्यू टू प्योर चांस का मतलब हो सकता है कोई data by chance by the given data हम कह सकते हैं देयर इज अ रिलेशन, हाँ, कि जैसे जैसे वेट कम हो रहा है इनकम कम हो रही है, बट रियल वर्ल्ड में इसका कोई लेना देना नहीं है कि वेट के अकॉर्डिंग हमारी इनकम होगी। तो this is due to pure chance. जब किसी एक पर्टिकुलर डाटा को देख के उसी टाइम हम उनका रिलेशन देख पा रहे हैं, लेकिन एक्चुअल वर्ल्ड में एक्चुअल हम उसको नहीं मानते कि इनके बीच में कोई रिलेशन है, क्योंकि हमें पता है वेट का इनकम से कोई लेना देना नहीं है। क्लियर है चीज? Now third one is correlation due to any third common factor. Common factor के कारण correlation होना वो डायरेक्टली अपने आप में रिलेटेड नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं देख रही हूँ, सपोज मेरे पास दो फैक्टर्स हैं ए एंड बी, ए भी इंक्रीज कर रहा है बी भी इंक्रीज कर रहा है, लेकिन ए के इंक्रीज करने से बी इंक्रीज नहीं कर रहा। ए और बी डायरेक्टली रिलेटेड नहीं है। ये ए और बी इसलिए इंक्रीज कर रहे हैं क्योंकि मेरे पास कोई थर्ड फैक्टर है सी, जिसके कारण से ये दोनों इंक्रीज कर रहे हैं। मेरी बात समझ आ रही है?
ऐसे दो फैक्टर्स, ऐसे दो वेरिएबल्स ए एंड बी जो दोनों इंक्रीज कर रहे हैं, दोनों इंक्रीज कर रहे हैं ना, दोनों एक जैसा बिहेवियर शो कर रहे हैं, लेकिन दोनों एक दूसरे को देख के इंक्रीज नहीं कर रहे, किसी थर्ड फैक्टर सी को देख के इंक्रीज कर रहे हैं। This is called correlation. Correlation तो है कि दोनों इंक्रीज कर रहे हैं, लेकिन किस कारण है? इस सी के कारण, ना कि एक दूसरे को देख के इंक्रीज कर रहे हैं। इसका एग्जाम्पल लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास है राइस की एक फार्मिंग है और एक मेरे पास है टी की फार्मिंग, ठीक है। दोनों की जो यील्ड है ना, दोनों की ज्यादा हुई है यील्ड, लेकिन क्या राइस का टी से लेना देना है कि राइस की यील्ड अच्छी हो रही है तो टी की भी अच्छी होगी? नहीं, इन दोनों की यील्ड इसलिए अच्छी हुई क्योंकि थर्ड फैक्टर रेनफॉल, इस बार रेनफॉल अच्छा हुआ इसलिए इन दोनों की यील्ड अच्छी हुई। रिलेशन है कि दोनों की यील्ड अच्छी हो रही है, लेकिन due to the third factor that is the rainfall. Clear होगी चीज? तो correlation थर्ड फैक्टर के कारण भी हो सकता है। सो इसे बोलते हैं correlation due to third common factor. Common factor क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि रेनफॉल राइस के लिए भी है और यही वाली रेनफॉल टी के लिए भी है, ठीक है। Now next one is degree of correlation, बिल्कुल लास्ट एंड इजी, इसको ध्यान से समझना और इजी भी है। डिग्री का मतलब कितना, मतलब नेमिंग से कैसे बुला सकते हैं, जैसे परफेक्ट correlation. हमेशा ध्यान रखना correlation के आप क्वेश्चंस भी करोगे, जो correlation की वैल्यूज है ना वो हमेशा माइनस वन से वन के बीच में आती है। कभी भी आपका correlation का आंसर सपोज सिक्सटीन आ रहा है, पॉसिबल ही नहीं है, हमेशा इसका आंसर माइनस वन से प्लस वन के बीच में ही आएगा। हम बहुत सारे मेथड्स अभी सीखेंगे, ठीक है। ना फर्स्ट इज डिग्री का मतलब कितना correlation है, कितने वो आपस में रिलेटेड है, उसके बेसिस पे भी correlation आगे डिफाइंड है। बहुत इजी है। Perfect correlation, high degree of correlation, moderate, low degree, name से ही क्लियर हो रहे हैं। परफेक्ट correlation का मतलब बिल्कुल सेम, अगर x इंक्रीज हो रहा है तो y भी इंक्रीज होगा, x डिक्रीज हो रहा है तो y भी डिक्रीज होगा, बिल्कुल अच्छे से फ्रेंडशिप निभाते हैं। जैसा एक वेरिएबल बिहेव कर रहा है वैसा ही सेकंड वेरिएबल बिहेव करता है। This is called perfect correlation. या तो इसकी वैल्यू प्लस वन होती है अगर दोनों बढ़ रहे हैं, या फिर इसकी वैल्यू माइनस वन होती है अगर दोनों डिक्रीज कर रहे हैं। तो हमेशा परफेक्ट correlation के आंसर या तो प्लस वन होता है या फिर minus one. Next is high degree of correlation. हाँ, एक दूसरे में इसमें क्या है कि हाँ दो वेरिएबल्स हैं एक्स एंड वाई, लेकिन जितने परफेक्ट correlation के बीच में रिलेशंस होता है वेरिएबल के बीच में, ऐसा हाई डिग्री में नहीं है, लेकिन फिर भी एक दूसरे की ये सुनते हैं, इन एक दूसरे के ऊपर इफेक्ट डालते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कहूँ एक्स अगर बढ़ रहा है, वाई भी इंक्रीज करता है कुछ हद तक, और इनके जो आंसर्स आते हैं that is between point seven five से लेके वन के बीच में। अगर नेगेटिव है तो भी माइनस पॉइंट सेवन फाइव और वन के बीच में होते हैं। मतलब बस आपने पॉजिटिव है यहाँ पे नेगेटिव है, रेंज सेम रहेगी। रेंज लर्न करनी ईजी है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर नहीं भी लर्न रहती, आपको परफेक्ट की भी लर्न रहे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप इतनी भी कर सकते हो। Next is moderate. So moderate में हाई डिग्री से थोड़ा कम होता है, तो इनकी रेंज जो correlation की होती है that is point two five एंड पॉइंट सेवन फाइव के बीच में इसकी वैल्यू आती है। आपने वैल्यूज ही लिखनी होती है। और इधर अगर मैं नेगेटिव की बात करूं तो बस नेगेटिव लगा देंगे, इनके आंसर इसके बीच में आते हैं। Next is low degree of correlation. Correlation बहुत कम है, बहुत ज्यादा, मीन्स एक दूसरे पे कम इफेक्ट डालते हैं। इनका जो आंसर है वो जीरो से जीरो पॉइंट टू फाइव के बीच में आता है, that is the low degree of correlation. Now next is absence of correlation, मतलब ऐसे दो वेरिएबल्स जिनके बीच में रिलेशन है ही नहीं, ईस्ट और वेस्ट की तरह है, कोई रिलेशन नहीं है इनके बीच में, that is absence of correlation. इनका हमेशा आंसर क्या आएगा, जीरो आएगा। This is all about the correlation. अगर आप इसका क्वेश्चन देखो जो एग्जाम में आता है, व्हाट इज correlation, तो आप कोई भी अगर क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हो एग्जाम में, फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट थिंग आप उसमें लिखोगे इंट्रोडक्शन। क्या लिखोगे आप उसमें, इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन के अंदर जो भी आपको उस टॉपिक के बारे में पता है अपनी लैंग्वेज में डेफिनेशंस डालोगे। फिर उसके बाद आप लिखते हो मीनिंग। मीनिंग में उनकी डेफिनेशन आती है जो मैंने पर्सन्स के अकॉर्डिंग आपको बताई है कि इस पर्सन ने ये डेफिनेशन दी है, इस पर्सन ने ये डेफिनेशन दी है, जैसे सिम्पसन ने दी है, वो सब आप मीनिंग में डालते हो। यहाँ पे व्हाट इज correlation खत्म हो जाता है। Explain various types of correlation आपने कर लिया, positive, negative, linear, curvilinear, simple, partial, multiple, वो आप इस पार्ट के लिए डालते हो। Does it really signify cause and effect, जो मैंने आपको causation पढ़ाए हैं, तीन पॉइंट्स उनके अंदर मैंने करवाए हैं आपको। कौन से तीन पॉइंट्स करवाए हैं? पहला तो म्यूचुअल डिपेंडेंस की एक दूसरे के ऊपर डिपेंड करते हैं। सेकंड फैक्टर मैंने आपको करवाया कि बाय चांस हो सकता है कि हमें डाटा देख के लग रहा है कि ये रिलेटेड है, लेकिन एक्चुअली वो रिलेटेड नहीं होते। एंड थर्ड फैक्टर मैंने आपको क्या बताया, बताया कि जब उनके बीच में रिलेशन किसी थर्ड फैक्टर के कारण है, वो तीनों फैक्टर यहाँ पर आएंगे एंड दैट्स इट। और इसी के साथ आपके एट मार्क्स आपके तैयार हैं। एट मार्क्स का मतलब है कि आपने ये सारी चीजें अलग-अलग बतानी है कि अब मैं इंट्रोडक्शन लिख रहा हूँ, अब मैं मीनिंग लिख रहा हूँ, अब मैं टाइप्स लिख रहा हूँ एंड अब मैं causation लिख रहा हूँ। बस आपके एट मार्क्स तैयार हैं। आई होप आपको अच्छे से क्लियर है। इसके अच्छे से नोट्स बना लो, जो जो मैंने मेन मेन लिखा है। आपको इसकी जो पीडीएफ है वो Telegram चैनल पे मिल जाएगी, आप आराम से खुद भी एक्स्ट्रा भी पढ़ सकते हैं उसमें से। I hope you like this video. If you like this video do like, share, comment and subscribe to my channel which is Dream Maths. Thank you so much for watching.